नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवी चप्टे और आज हम क्रिया में देखेंगे संयुक्त क्रिया के भेद क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी कारिया के होने या करने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं जैसे अमूल किताब पढ़ता है, रादी का फल खाती है, पहले वाक्य में पढ़ता है यह क्रिया है और दुसरे वाक्य में खाती है यह क्रिया है, याने पढ़ना और खाना यह क्रियाए है इससे पहले हमने क्रिया के मुख्य भेद देखे है सौरचना या प्रयोग के आधार पर क्रिया के ग्यारा भेद है उनमें सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नामधातु क्रिया, प्रिर्नार्थक क्रिया, पुर्वकालिक क्रिया, तातकालिक क्रिया, प्रुदंत क्रिया, योगिक क्रिया, सहयक क्रिया, सजातिय क्रिया और विधी क्रिया संयुक्त क्रिया के भी ग्यारा भेद है अरंब बोधक संयुक्त क्रिया, समाप्ती बोधक संयुक्त क्रिया, अवकाश बोधक संयुक्त क्रिया, अनुमती बोधक संयुक्त क्रिया, नित्यता बोधक संयुक्त क्रिया, आवशक्ता बोधक संयुक्त क्रिया, निच्चा बोधक संयुक्त क्रिया, अब्यास बोधक संयु सायुक्त क्रिया, उंनरुक्त वोधक सायुक्त क्रिया. अब हम सायुक्त क्रिया और सायुक्त क्रियाओं के भेज देखेंगे। संयुक्त क्रिया किसे कहते है, जिस वाक्य में दो या दो से अधिक क्रियाए मिलकर एक ही कार्य को पुर्ण करती है, उन्हें संयुक्त क्रिया कहते है संयुक्त क्रियाए दो या दो से अधिक धातूओं से मिलकर बनती है, जैसे रामु बादार चला गया, रोशंग रोने लगा, मोनु ने दूद पी लिया, हम स्कूल से लोट आए, सुधा उस्तव पढ़ने लगी इन वक्यों में से पहले वक्यों में चलना, जाना यह दो क्रियाए आई है, दूसरे वक्यों में रोना, लगना, तिसरे वक्यों में पीना, लेना, चौधे वक्यों में लोटना, आना, और पाच्वे वक्यों में पढ़ना, लगना यह दो क्रियाए आई है और इन दो क्रियाओं से मिलकर एक ही कारिय पुर्ण हुआ है इसलिए ये संयुक्त क्रियाए है संयुक्त क्रिया के भेद संयुक्त क्रिया का पहला भेद है आरंब बोदक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से क्रिया के आरंब होने का वोध होता है उसे आरंब बोदक संयुक्त क्रिया कहते है मुख्य क्रिया के आगे लगना यह क्रिया जोडने से आरंब बोदक संयुक्त क्रिया बनती है जैसे पानी बरसने लगा, आचल नाचने लगी, दीपक और गायतरी खेलने लगे संयुक्त क्रिया का दूसरा भेध है समाप्ती बोदक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से मुख्य क्रिया के समाप्ती का पता चलता है उसे समाप्ती बोदक संयुक्त क्रिया कहते है समाप्ती बोदक संयुक्त क्रिया में चुकना यह क्रिया जोड़ी जाती है जैसे रभू सो चुका है हम यह फ्लीम देख चुके है शीतल पड़ चुकी है संयुक्त क्रिया का तीसरा भेद है अवकाश बोदक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से किसी क्रिया को निश्पन्न करने के लिए अवकाश का भोधो वह अवकाश बोदक संयुक्त क्रिया कहलाती है मुख्य क्रिया के आगे पाना यह क्रिया जोडने से अवकाश बोदक संयुक्त क्रिया बनती है जैसे गनेश मुश्किल से जाग पाया है वह बड़ी महिनत के बाद जीत पाया है गीता बड़ी मुश्किल से खाना बना पाई है संयुक्त क्रिया का चौथा बेद है अनुमती बोधक संयुक्त क्रिया, जिस संयुक्त क्रिया से किसी क्रिया को करने की अनुमती दिये जाने का बोध हो, उसे अनुमती बोधक संयुक्त क्रिया कहते हैं, जैसे मुझे जाने दो, उसे बोलने दो, आधित्य को खेलने दो. संयुक्त क्रिया का पाच्वा भेधे नित्यता बोधक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से किसी क्रिया के खत्म न होने का यानि नित्यता का भाव प्रगठो उसे नित्यता बोधक संयुक्त क्रिया कहते है मुख्य क्रिया के आगे जाना या रहना यह क्रिया जोडने से नित्यता बोधक संयुक्त क्रिया बनती है जैसे पानी बहर रहा है विवेक चलता रहा दीपक बढ़ता गया संयुक्त क्रिया का छटवा भेदय आउशकता बोधक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से किसी क्रिया की आउशक्ता का या कर्तव्य का पता चलता है उसे आउशक्ता बोदक संयुक्त क्रिया कहते है साधरन क्रिया के साथ पढ़ना, पोना, अथवा चाहिए क्रियाओं को जोडने से आउशक्ता बोदक संयुक्त क्रियाए बनती है जैसे तुम्हे स्कूल जाना चाहिए यह काम मुझे करना पढ़ता है राष्टर निर्मान के लिए हमें आगे बनना होगा संयुक्त क्रिया का अगला भेद है निच्चे बोदक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से मुख्य क्रिया के व्यापार की निच्चेता का बोध होता हो उसे निच्चे बोदक संयुक्त क्रिया कहते है निच्चे बोधक संयुक्त क्रियाओं में पुर्णता और नित्यता का भाव्यक्त होता है जैसे किशोर बीच में ही बोला मैं पुलिस बनूँगा पंकजने कहा मैं विदेश जाऊंगा मैं चाय बनाऊंगा संयुक्त क्रिया का अगला भेदय इच्छा बोधक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से क्रिया के करने की इच्छा का पता चलता है उसे इच्छा बोधक संयुक्त क्रिया कहते है क्रिया के साधारन रूप में चाहना यह क्रिया जोडने से इच्छा बोदक संयुक्त क्रिया बनती है जैसे मैं खेलना चाहता हूँ, वह स्कूल जाना चाहता है, सीता किताब पढ़ना चाहती है संयुक्त क्रिया का नवववेद है अब्यास बोदक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से क्रिया को करने के अब्यास का बोद होता है, उसे अब्यास बोदक संयुक्त क्रिया कहते है सामान्य भूतकाल की क्रिया में करना यह क्रिया लगाने से अब्यास भूदक संयुक्त क्रियाए बनती है जैसे जगन लिखा सकता है, सुरज पढ़ा सकता है, पवन सिखा सकता है संयुक्त क्रिया का दस्वा भेधे शक्ति बोधक संयुक्त क्रिया जिस संयुक्त क्रिया से कारिय करने की शक्ति का बोध होता है उसे शक्ति बोधक संयुक्त क्रिया कहते है शक्ति बोधक संयुक्त क्रिया में सकना क्रिया जोड़ी जाती है जैसे अभय दोड़ सकता है, गीता लिख सकती है, मैं देख सकता हूँ संयुक्त क्रिया का ग्यारवा भेदय पुनरुक्त संयुक्त क्रिया जब दो समान दोनी वाली क्रियाओं का संयोग होता है तब उन्हें पुनरुक्त संयुक्त क्रिया कहते है जैसे तुम हमेशा खेलते कुदते रहो आप यहां आते जाते रहना मैं पड़ा लिखा सकता हूँ अगले वीडियो में हम प्रेनार्थक क्रिया प्रेनार्थक क्रिया के प्रेरख और भेद देखेंगे धन्यवाद